Samajik Parivartan mein jansanchar ki kiya bhumika hai? रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल आदि जनसंचार के साधन हैं, जिसके द्वारा जनता तक सूचनाएँ प्रसारित की जाती है। जनता तक सूचना पहुँचाने के कारण रेडियो, टेलीविज़न, मोबाइल, अखबार आदि को जनसंचार कहा जाता है। जनसंचार का वर्तमान समाज पर गहरा प्रभाव पड़ा है। यह प्रभाव नकारात्मक और सकारात्मक दोनों प्रकार का पड़ा है। जनसंचार के माध्यम से लोगों का मनोरंजन के साथ साथ समाज की मनोदशा, विचार, संस्कृति एवं जीवन दशाएँ निर्देशित एवं नियंत्रित होती रहती है। जनसंचार के द्वारा व्यक्तियों के समाजीकरण की प्रक्रिया समाज में चलती रहती है। जनसंचार के माध्यम से जनता जागरूक होता है, ज्ञान में वृद्धि होती है, लोगों का सोचने और समझने का तरीका में बदलाव आता है। जनसंचार के द्वारा नए विचारों का प्रसारण परिवर्तन के लिए उपयुक्त वातावरण तैयार करता है। नवीन कौशल और तकनीक का ज्ञान भी जनसंचार के माध्यम से प्रदान की जाती है। नवीन ज्ञान के आधार पर व्यक्ति अपने जीवन शैली में परिवर्तन लाने का प्रयत्न करता है, अर्थात कोशिश करता है। लोगों के बीच स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता जनसंचार के माध्यम से फैलाई जाती है। अनेक जानलेवा बीमारियों से बचने के उपाय भी जनसंचार के माध्यम से बताए जाते हैं। जनसंचार का नकारात्मक प्रभाव भी समाज पर बहुत अधिक पड़ा है। आजकल राजनीतिक प्रोपेगेंडा तथा अफ़वाह भी जनसंचार के माध्यम से फैलाए जाते हैं, जिसके कारण समाज पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ा है। सांप्रदायिक दंगे या गलत अफ़वाह जनसंचार के माध्यम से फैलाए जा रहे हैं। अंत में यही कहूँगा कि जनसंचार लोगों को जागरूक करने के साथ साथ गलत व्यवहार का आदी बना रहा है।